गोड्डा ज़िले में वज्रपात से दो लोगों की मौत हो गई है, जबकि दो अन्य लोग घायल हो गए। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद जिला प्रशासन की ओर से मृतक के परिजनों को आपदा राहत कोष से मुआवजा दिया जाएगा। चतरा ज़िले के सदर थाना क्षेत्र के मोक्तमा गाँव में बारिश के साथ हुई वज्रपात में एक महिला की मौत हो गई। बताया जाता है कि सत्या देवी घर के पास ही शौच के लिए खेत की ओर गई हुई थी। इसी दौरान अचानक गरज के साथ बारिश शुरू हो गई, जिसके बाद हुई वज्रपात ने उसे अपनी चपेट में ले लिया। इससे मौके पर ही उसकी झुलसने से दर्दनाक मौत हो गई। गिरिडीह ज़िले के सरिया में बनने वाले रेलवे ओवरब्रिज के निर्माण में आ रही बाधा को दूर करने के लिए गिरिडीह जिला प्रशासन गंभीर है। जिले के उपायुक्त नमन प्रियेश लकड़ा ने सरिया बाजार स्थित प्रस्तावित रेलवे ओवरब्रिज क्षेत्र का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि रैयतों को मुआवजा भुगतान की प्रक्रिया की जा रही है। पाकुड़ जिले के स्वाभिमान प्रोजेक्ट के तहत आयोजित कार्यशाला का उद्घाटन नीड्स निदेशक मुरारी मोहन चौधरी ने किया। कार्यशाला में नीड्स के जिला समन्वयक अमित तिवारी, तन्मय शाह, नियोजनालय पदाधिकारी, एनजीओ के प्रतिनिधि सहित प्रवासी मजदूरों ने हिस्सा लिया। खुफिया विभाग द्वारा पुलिस मुख्यालय को भेजे गए उपद्रव की आशंकाओं के बीच चतरा पुलिस पूरी तरह अलर्ट नजर आ रही है। हुड़दंगियों द्वारा हंगामे के आसार को देखते हुए चतरा को पूरी तरह से सीसीटीवी कैमरे की जद में रखा गया है। सीसीटीवी कैमरों के माध्यम से पुलिस की स्पेशल टीम पूरे पूरे शहर की निगरानी में लगी है। रांची रामगढ़ राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 33 पर चुट्टूपालू घाटी में अनियंत्रित ट्रेलर ने एक ट्रक, ट्रैक्टर और एक यात्री बस को जोरदार टक्कर मार दी। इस हादसे में यात्री बस पर सवार लगभग दो दर्जन यात्रियों को हल्की चोटें आई और गाड़ी बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई। घटनास्थल पर पहुँचे रामगढ़ थाना प्रभारी रोहित कुमार ने बताया कि रांची की ओर से आ रहे टेलर का अचानक से घाटी में फेल हो गया, जिसके कारण ये दुर्घटना घटी। रांची जिले के कांके प्रखंड स्थित गागी की नवनिर्वाचित महिला पंचायत समिति सदस्य लीलावती देवी के साथ मारपीट की गई। उन्होंने कांके थाने में दर्ज प्राथमिकी में अपनी गोतनी और भतीजी पर जानलेवा हमला करने का आरोप लगाया। पाकुड़ जिले में अवैध माइनिंग की रोकथाम के बाद जिला प्रशासन अब दुर्घटना रहित पत्थर खदानों और क्रशरों का संचालन सुनिश्चित करने के साथ ही मजदूरों को रोजगार दिलाने की दिशा में पहल शुरू कर दी है। उपायुक्त की पहल पर जिला स्तरीय जागरूकता कार्यक्रम में सरकार के निर्देशों का अनुपालन शत प्रतिशत सुनिश्चित कराने पर जोर दिया गया। चतरा जिले के टंडवा थाना क्षेत्र के सिमरिया टंडवा मुख्य पथ पर स्थित धनगड्ढा घाटी में हुए सड़क दुर्घटना में घायल युवक की इलाज के दौरान अस्पताल में मौत हो गई। घटना के विरोध में आक्रोशित ग्रामीण और मृतक के परिजन मुआवजे की मांग को लेकर घंटों सड़क जाम कर दिए।